दोस्तों, internet आज हमारी लाइफ का एक अहम हिस्सा बन चुका है। हम डेली internet यूज करते हैं और शायद बिना internet के हम अपनी दुनिया को इमेजिन भी नहीं कर सकते। अभी आप ये वीडियो देख रहे हैं, मतलब आप internet यूज कर रहे हैं। लेकिन internet के बारे में बहुत से ऐसे facts हैं जो शायद आपको नहीं पता होंगे। दोस्तों, internet की शुरुआत 1960 में हुई थी, लेकिन world wide web का इनोवेशन 1990 में हुआ। यहाँ पे आपको एक फन फैक्ट बता देता हूँ कि आपको world wide web बोलने में www बोलने से कम टाइम लगता है, जबकि www world wide web की शॉर्ट फॉर्म होती है। यकीन नहीं होता, आप ट्राई करके देख लीजिए। बहुत से लोग internet और world wide web को सेम समझते हैं, लेकिन असल में दोनों अलग-अलग हैं। internet दुनिया भर में मौजूद कंप्यूटर्स का एक नेटवर्क है, वहीं world wide web एक तरीका है जिसके थ्रू हम इंफॉर्मेशन जैसे कि टेक्स्ट, इमेजेस, वीडियोस और भी मल्टीमीडिया डाटा जो कि internet पर मौजूद है उसे एक्सेस कर सकते हैं। भारत में internet की शुरुआत 1986 में हुई थी, जो कि वीएसएनएल यानी विद्युत संचार निगम लिमिटेड द्वारा की गई थी। दुनिया में 495 करोड़ से भी ज़्यादा internet यूजर्स हैं, जिनमें से 85 करोड़ से ज़्यादा सिर्फ भारत से हैं। दोस्तों, दुनिया में सबसे ज़्यादा internet यूजर्स चाइना में हैं, जिनका नंबर 100 करोड़ से भी ज़्यादा है। इनमें से 40% internet यूजर्स internet का ज़्यादा इस्तेमाल करने से एक मानसिक बीमारी से जूझ रहे हैं, जिसका नाम है attention deficit hyper dysactivity disorder. इस बीमारी में इंसान किसी भी काम में अपना ध्यान नहीं लगा पाता और ज़रूरत से ज़्यादा एक्टिव रहने लगता है। internet से जुड़ी इस बीमारी के चलते चाइना में बहुत से ऐसे क्लिनिक हैं जहां पे इस बीमारी का इलाज होता है। internet की शुरुआत भले ही 1960 में हुई, लेकिन internet पे पहली वेबसाइट 6 अगस्त 1991 में लॉन्च हुई थी, जो कि थी info dot C E R N dot C H. ये एक बेसिक सी वेबसाइट थी और आपको जानकर हैरानी होगी ये वेबसाइट आज भी मौजूद है। internet पे पहली वेबसाइट की बात तो हो गई, लेकिन क्या आपको पता है internet पे ऑनलाइन क्या चीज़ सबसे पहले खरीदी गई थी? तो दोस्तों, आपको बता दें कि ऑनलाइन खरीदी सबसे पहली चीज़ है एक pepperoni pizza with mushrooms and extra cheese, जो कि पिज्जा हट से 1994 में खरीदा गया था। internet की सबसे पॉपुलर वेबसाइट तो आपको पता ही होगी। जी हाँ, आपने सही गैस किया, Google dot com. Google dot com दुनिया भर में यूज की जाने वाली सबसे पॉपुलर वेबसाइट है। इसकी पॉपुलैरिटी का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि गूगल पर हर सेकंड 70,000 से भी ज़्यादा सर्चेस किए जाते हैं। internet पर अकेले यूट्यूब पे एक सेकंड में करीब 1 लाख वीडियोस देखे जाते हैं। internet पर हर सेकंड सत्ताईस हजार जीबी का ट्रैफिक होता है, जिसमें से 52% ट्रैफिक artificial inteligence या फिर बॉट द्वारा किया जाता है। आपके पास जो स्पैम मेल्स आती हैं वो इन्हीं बॉट द्वारा भेजी जाती हैं। email की बात हो रही है तो आपको बता दें कि internet पर पहला email 1971 में भेजा गया था, जो कि रे टॉमलिंसन ने खुद को ही भेजा था। रे टॉमलिंसन ने ही email की खोज की थी।
और आज लगभग 24 करोड़ ईमेल्स हर सेकंड भेजे जाते हैं। internet पे हर रोज तीस हज़ार से भी ज़्यादा वेबसाइट्स हैक होती हैं। internet पे हर घंटे पाँच हज़ार से भी ज़्यादा डोमेन रजिस्टर होते हैं। internet पे जो सबसे पहला डोमेन रजिस्टर हुआ था, वो सिंबॉलिक डॉट कॉम के नाम से रजिस्टर हुआ था। तो दोस्तों, ये कुछ internet से जुड़े facts से आशा करता हूँ आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। तो फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। ऐसे और भी वीडियोस आपको इस चैनल पर देखने को मिल जाते हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए।